अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली आप सब खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं आप सबका अपना favourite channel budgies parrots information, जहां मैं लेके आती हूं आपके लिए और आपके लव बर्ड्स के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस। तो व्यूवर्स, सबसे पहले अपने न्यू आने वाले व्यूवर्स को मैं वेलकम करती हूँ अपने चैनल पे और मैं उन्हें कहूँगी अगर अब तक उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो सबसे पहले उन्हें मिले। और मेरा जो सपोर्टिव सिस्टम है, मीन्स के वो लोग जिन्होंने बहुत पहले से मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे अप्रिशिएट कर रहे हैं, मैं उनकी बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ। और आ जाते हैं इसके साथ ही हम अपने आज के टॉपिक के जाने में। हमेशा मेरी यही कोशिश होती है कि मैं आपके साथ वो कंटेंट शेयर करूँ जो मैं जिसके लिए खुद श्योर हूँ कि ये वाकई हंड्रेड एंड टेन परसेंट वर्क करता है या ये वर्केबल है आपके बर्ड्स के लिए या बेनिफिशिएंट है आपके बर्ड्स के लिए। तो व्यूअर्स, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ पे बात करने जा रहे हैं कि जिसके फ़ायदे तो बेशुमार हैं, लेकिन ये हमारे घरों में अमूमन आम तौर पे पाई जाती है कि इसको आपने को कोई बाहर से नहीं परचेज़ करना पड़ता। स्पेशली आपके घरों में, आपके किचन में नॉर्मली डेली रूटीन की यूज़ होने वाली चीज़ है। summer सीज़न में तो बहुत ज़्यादा हम खुद के लिए भी यूज़ करते हैं। तो सस्पेंस क्रिएट किए बिना ही मैं आपको बताती चलूँ कि मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ। तो मैं बात कर रही हूँ लेमन के बारे में। तो व्यूवर्स, लेमन एक ऐसी चीज़ है कि जिसको हम अपने स्किन ट्रीटमेंट के लिए, अपने स्टमक के लिए या अपनी बॉडी के लिए, हर तरह की चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि ये एक ब्लीचिंग एजेंट होने के साथ साथ ये हमारी बॉडी को डिहाइड्रेशन से भी बचाता है। उसके अलावा भी इसके बेशुमार फ़वाइद हैं कि इसके छिलके से लेके इसके जूस तक हर चीज़ हम खानों में इस्तेमाल करते हैं, अपनी स्किन ट्रीटमेंट के लिए यूज़ करते हैं। इसी तरह से ये बर्ड्स पे भी वर्केबल है, उनके लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिशिएंट है। तो बर्ड्स को आप क्या देंगे? तो मैं बात कर रही हूँ व्यूअर्स लेमन जूस की कि आपने लेमन जूस पानी में ऐड करके अपने बर्ड्स को देना है। इसके क्या फ़ायदे होंगे? आप जानते हैं कि summer सीज़न में हमारे बॉडी के अंदर जो सेल्स होते हैं उसमें से कुछ जर्म्स तो पसीने की थ्रू आउट बाहर आ जाते हैं, लेकिन कुछ बहुत से ऐसे होते हैं जो कि बाहर नहीं आ पाते, कि जैसे बहुत से टॉक्सिन्स ऐसे होते हैं जो हमारी बॉडी में मौजूद रह जाते हैं। तो विटामिन सी क्या करता है कि जिससे कि लेमन में बहुत वाफर मिकदार में विटामिन सी पाया जाता है, तो विटामिन सी क्या करता है कि हमारी बॉडी से में मौजूद सेल से वो जर्म्स निकालने में मदद करता है। तो व्यूवर्स, अगर हम बर्ड्स को देते हैं तो बर्ड्स की बॉडी के में मौजूद या सेल्स में मौजूद ये टॉक्सिन्स जो ये है ये बाहर निकाल देगा। ये एंटीऑक्सीडेंट चीज़ है जो हमारे बर्ड्स के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आपने इसे किस तरह से यूज़ करवाना है, आइए तो इस पे बात कर लेते हैं। आप हंड्रेड एम एल पानी में ten to fifteen drops lemon juice के ऐड करके अपने बर्ड्स को दे सकते हैं। आप थ्री से फोर आवर्स के लिए पानी को रखेंगे अपने बर्ड्स के केज में और उस बाउल में जिसमें आप पानी के अंदर चंद ड्रॉप्स मिक्स कर देंगे, जैसे मैंने आपको बताया टेन टू फिफ्टीन ड्रॉप्स आपने ऐड करने हैं पानी में। अगर आपकी बर्ड्स की क्वांटिटी यानी कि ज़्यादा है, आपके बर्ड्स ज़्यादा है तो आप इसको ज़्यादा मिकदार में अपने बर्ड्स को भी प्रोवाइड कर सकते हैं। इसका कोई नुकसान नहीं है, इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। और बर्ड्स इसे बहुत शौक़ से पीते हैं, जैसे हम इंसान बहुत शौक़ से ये लेम-, लीमू पानी पीते हैं, उसी तरह से बर्ड्स को भी बहुत पसंद है ये पानी, वो बहुत शौक़ से पियेंगे। और आप इसको कितने डेज़ देंगे, मैं तो यही सजेस्ट करूँगी कि आप एक दिन छोड़ के एक दिन अपने बर्ड्स को पूरा वीक देते रहें। कि अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते तो आप थ्री डेज़ अपने बर्ड्स को दें, उसके बाद कुछ दिनों के गैप के बाद फिर से अपने बर्ड्स को दें। summer सीज़न का एक ये बहुत ही बेनिफिशिएंट आपके बर्ड्स के लिए चीज़ है, जो कि आपके बर्ड्स के ब-, को डिहाइड्रेशन से बचाएगा, उसके साथ साथ उनकी बॉडी में मौजूद तमाम जर्म्स को रिमूव करेगा और उनको बीमार होने से बचाएगा। तो व्यूअर्स, ये था मेरा आज का छोटा सा टॉपिक। मैंने बात की लेमन के बारे में। होपफुली आपको बहुत पसंद आएगा होगा मेरा आज का टॉपिक और आप इसे ज़रूर अपने बर्ड्स पे इम्प्लीमेंट करके देखेंगे कि इसके क्या फ़वाइद हैं। तो व्यूअर्स, मिलते हैं आपसे किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना ढेर सा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में।